दो दिनों से जारी झमाझम वर्षा से नदियां उफान पर आ गई है। इस दौरान मंगलवार 7 सितंबर को मारबत पर्व के जुलूस में शामिल 15 युवकों का जत्था मंगलवार दोपहर 12 बजे के लगभग गोंदिया जिले के आमगांव तहसील के ग्राम मुंडीपार के बाघ नदी तट पर पहुंचा। इसी दौरान बाघ नदी के कुबड़ घाट पर ग्राम कालीमाटी निवासी चार युवक नदी पे नहाते हुए उतरे। नदी का जलस्तर अधिक होने और पानी की धारा तेज होने से वे प्रवाह में बह गए। अपने चार साथियों को डूबता देख नदी किनारे बैठे युवक दौड़कर काली माटी आ गए और उन्होंने जानकारी सरपंच को दी। ग्राम सरपंच ने उफनती बाघ नदी के तेज बहाव में चार युवकों के बह जाने के हादसे की जानकारी तहसीलदार डीएस भोयर को दी। उन्होंने जिला आपत्ति व्यवस्थापन के खोज बचाव दल तथा आमगांव थाने को घटना से अवगत कराया। तत्काल आमगांव तहसील के मुंडीपार स्थित बाघ नदी तट पर शोध व बचाव दल ने रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया। रुक रुक कर हो रही रिमझिम बारिश की वजह से खोज अभियान में बचाव दल को काफी मशक्कत करनी पड़ रही है। इस दौरान रेस्क्यू ऑपरेशन में दर्जनों गोताखोरों सहित मोटार की बोट की मदद लेनी पड़ी। बावजूद इसके देर शाम तक बचाव दल को कोई सफलता हाथ नहीं लगी। बुधवार 8 सितंबर को सुबह 7 बजे से फिर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया गया। इसी दौरान हादसे की जगह से 100 मीटर दूर कटीली और नुकीली चट्टानों के बीच पानी के भीतर फंसे तीन युवकों के शव को रेस्क्यू टीम ने नदी से बाहर निकाला। चौथे लापता युवक की तलाश जारी है। इस हृदय विदारक घटना के बाद ग्राम कालीमाटी में मातम पसरा है। नदी में लापता हुए चार युवक आमगांव तहसील के ग्राम कालीमाटी निवासी बताए जा रहे हैं, जिनमें संतोष बाहेकार, रोहित गायकवाड़, मयूर खोबरागड़े, सुमित शेंडे का समावेश है। गौरतलब है कि बैल पोला के दूसरे दिन तानापोला मनाया जाता है, जिसमें मारबत के साथ जुलूस निकलता है। इस त्योहार का आनंद उठाने हेतु आमगांव तहसील के कालीमाटी निवासी चार युवक मारबत जुलूस में शामिल हुए थे। परंपराओं के अनुसार भ्रमण पश्चात नदी क्षेत्र में मारबत पुतले का दाह संस्कार कर उसे जलाया जाता है। इसी सिलसिले में युवकों की टोली बाघ नदी के तट पर पहुंची थी, जहां बताया जा रहा है कि नहाते वक्त चार युवक उफनती नदी के तेज बहाव में बह गए। जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी राजा चौबे तथा आमगांव थाने के सहायक पुलिस निरीक्षक नाले ने जानकारी देते बताया, जिस जगह हादसा हुआ है वहां कटीली व नुकीली चट्टानें ज्यादा है, इसलिए बड़े हिसाब से रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। खोज बचाव दल में शामिल गोतेखोर सर्च ऑपरेशन में जुटे हैं। मंगलवार से दोपहर सुबह 11 बजे तक चले सर्च अभियान में घंटों की मशक्कत के बाद नदी के तेज बहाव में तीन युवकों के शव बरामद किए गए हैं। समाचार लिखे जाने तक शोध बचाव दल का रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसे, BCN news nagpur.